उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का दो दिन का दौरा गौतम बुद्ध नगर जिले में शुरू हो चुका है। इसकी शुरुआत जावली ऋषि की तपोभूमि जेवर से हुई है। यहाँ उनका हेलीकॉप्टर उतरा है और योगी आदित्यनाथ निर्माणाधीन जेवर एयरपोर्ट का स्थलीय निरीक्षण कर रहे हैं। आप देख सकते हैं इस दृश्य में स्थलीय निरीक्षण करते हुए योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री। इस दौरान उनके साथ औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल नंदी, जेवर विधायक धीरेन्द्र सिंह भी मौजूद रहे। योगी आदित्यनाथ रनवे का निरीक्षण किया और इसके अलावा उन्होंने अफसरों से भी निर्माण को लेकर सवाल जवाब किए। तो ये दृश्य आप देख सकते हैं। आपको बता दें, योगी आदित्यनाथ का जो दौरा है वो दो दिन का है। दो दिन वो यहाँ रुकेंगे, आज और कल। आज इसके बाद जेवर एयरपोर्ट जो निर्माणाधीन है, इसका स्थलीय निरीक्षण करने के बाद वो इंडिया एक्सपो मार्ट पहुंचेंगे। कल प्रधानमंत्री 12 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच रहे हैं और एक्सपो मार्ट में वर्ल्ड डेयरी समिट होना है, जिसमें वो भाग लेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उनकी आगवानी योगी आदित्यनाथ करेंगे कल सुबह साढ़े दस बजे। वहीं रात को आठ बजे देश के गृह मंत्री और कोऑपरेटिव मंत्री हैं अमित शाह, वो पहुंचेंगे। उनकी भी आगवानी के लिए योगी आदित्यनाथ मौजूद रहेंगे। इस दौरान योगी आदित्यनाथ नोएडा के सेक्टर बिरासी स्थित टर्मिनल का भी निरीक्षण करने वाले हैं और तो और वो यहाँ के स्थानीय प्रतिनिधि और नेताओं से भी मिलेंगे। तो हम इस सब की खबर आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कराते रहेंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ग्रेटर नोएडा आसपास की खबरों और महत्वपूर्ण खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल GRENONEWS को सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें। नमस्कार।